Cataract के बारे में हमें जरा बताइए। Cataract जो आप कह रहे हैं कि सभी को हो जाता है और हिंदुस्तान में तो प्राय सभी को होता ही है और होना है उनको, इससे कैसे बचें भाई?
जी बिल्कुल होना है।
या ये हमें होना ही है और हम ये मान के चलें और फिर आप लोग डॉक्टरों के पास जाएं और फिर इलाज पूछें और इलाज करवाएं, क्या क्या है ये बला, क्या है ये बताइए।
तो जैसे हम बता रहे थे कि यहाँ जो लेंस है वो जब सफ़ेद हो जाता है तो कैमरा में ऑब्वियसली लाइट अंदर जा नहीं पाती।
जी जी जी।
तो भाई अगर आपको दूर की चीज़ें साफ अब नहीं दिख रही, तो जो आदमी पहले दूर से आप पहचान लेते थे अब नहीं पहचान पा रहे, ठीक है।
हम्म,
पास का आपको पढ़ने में भाई अब दिक्कत हो रही है, चश्मा चेंज भी कर लिया यार पर मज़ा तो नहीं आ रहा है इसमें, ठीक है ना।
दिक्कत आ रही है। हाँ हाँ, मजा नहीं, हाँ हाँ हाँ
फिर वो आप जो टीवी के नीचे वाले कैप्शंस देखते थे, यार इसमें कुछ दिख नहीं रहा कि दलाल स्ट्रीट में हो क्या रहा है, सब गड़बड़ हो जाएगा मामला।
जी जी जी। हम्म हम्म, सेंसेक्स कितना पॉइंट गिरा?
जी जी जी, तो वो सब उल्टा सीधा हो जाएगा।
हाँ,
और एक छोटी सी बात है पर हमारे सारे गांव वाले लोग कहते हैं सर चांद अब कई दिख रहे हैं एक की जगह, तो वो भी एक चीज़ है। तो अगर आपको ऐसे मल्टीपल इमेजेस दिखने लगे तो इसका मतलब है कि कैटरेक्ट आ रहा है। और इसका कोई इलाज दवाई से नहीं है भाई। बहुत से लोग दवाइयाँ पकड़ा देते हैं, तो मेरा तो ये कहना है कि भाई जितना पैसा दवाई में डालोगे गुल्लक में डालते रहो, और अब क्योंकि करवानी एंड में आपको सर्जरी ही पड़ेगी, वही एक इसका मात्र उपचार है।
सर्जरी ही इसका इलाज है और किसी तरह से और कोई उपचार नहीं है इसका।
जी, और किसी तरह से जी कोई इसका उपचार नहीं है फिलहाल।
एक अहम सवाल ये है, चाहे बीमारी कोई भी हो, पेशेंट का पहला ये सवाल उठता है, डॉक्टर साहब हमको कितना टाइम <laughs> लगेगा ठीक होने में?
जी जी
ये हमेशा होता है कि how long would it take for me to recover.
जी,
और रिकवरी बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे अगर आपने आँख का ऑपरेशन किया और वो छः महीने तक बिस्तर पर ही पड़ा है या पट्टियाँ नहीं खुल रही, तो it's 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 very frightening. हाँ, तो ये कैटरैक्ट जब होता है तो रिकवरी टाइम क्या है इसकी?
Very difficult. जी। तो अब कई लोगों के मन में अभी भी वो पुरानी पद्धति जहाँ पे हम बड़ा इंसिजन बनाते थे, एक बड़ा सा सुराग बना के उसमें दस टाँके लगाते थे और उससे निकालते थे, वो कई लोगों के मन में बैठा हुआ है कि यार गर्मी है, सर्दी है, बारिश हो गई, वो जी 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 हाँ, तो ये सब पुरानी बातें हैं, ये ज़रूर उस समय के लिए लागू थी।
हम्म, हाँ, ये भी ये भी क्या है कि बारिश में नहीं, गर्मियों में नहीं, ये सब ये क्या ये ये मिथ है। हाँ,
अब क्या है,
पर इसमें कोई कोई सच्चाई, कोई हकीकत है ये या?
उस ज़माने में शायद रही होगी, क्योंकि एक तो घर में एसी नहीं था भाई, सबके पसीना टपक रहा है तो पता लगा पसीना ही आँख के अंदर घुस गया या कुछ इस तरह की दिक्कतें आ गई, तो वो और कहीं इधर उधर गए, जाना पड़ा और चोट लग गई क्योंकि टाँके बहुत हैं।
हम्म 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 जी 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 जी। हम्म हम्म हम्म
अब तो भाई एक एक मिलीमीटर दो मिलीमीटर के अंदर से एक छोटा सा छेद बना के अंदर घुसते हैं और लेंस को सक करके बाहर निकाल लेते हैं।
हम्म
तो अमूमन तौर पे आप अगले दिन से कई लोग तो ऑफिस भी चले जाते हैं, पढ़ाई लिखाई भी कर लेते हैं और कुछ भी काम आप कर सकते हो।
हम्म
वो जो पुरानी समस्याएं थी अब बिल्कुल नहीं बची हैं।
हम्म
तो पर जब आदमी पूछता है कि भाई मैं कितने दिन में काम करने लगूंगा, तो मैं कहता हूँ भाई तुम्हारा कार्मिक लोड मुझे तो पता नहीं।
हम्म हम्म <laughs>
<laughs> तो क्योंकि हर आँख की रिकवरी, हर आदमी की रिकवरी, क्या उसको शुगर है तो क्या वो उसकी शुगर उसके हीलिंग को कम कर रही है, तो बहुत सारी बातें होती हैं।
हम्म बहुत सारी बातों डिपेंड, कमॉर्बिडिटीज की वजह से किसी का ज़्यादा वक्त लग सकता है, किसी का।
पर अमूमन जी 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 बिल्कुल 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 लग सकता है, पर मोटे तौर पे आजकल कोई समस्या नहीं है, दो तीन दिन में आप बिल्कुल एक्टिव हो।
Very good. तो आप लोगों ने देखा कि Dr. Harsh Kumar जी ने इतने तफसील में और इतनी डिटेल में जो छोटी छोटी बातें भी थी उन सबको आपके सामने रखा। हम लोग बहुत खुशकिस्मत हैं कि हम उस ज़माने में पहुंच गए कि हर चीज़ का इलाज है, इसलिए आप बिल्कुल इस बात से खौफज़दा ना हो कि ये ख़तरनाक है, हाय हाय मेरा क्या होगा, मेरी आंखें चली जाएंगी, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। When you with the right doctors at the right time, आपकी आंखों को कुछ नहीं होने वाला। आप सभी से गुजारिश है कि जो तमाम बातें आपने अभी सुनी उन पर अमल ज़रूर कीजिएगा। और एक गुजारिश है, do not forget to subscribe Centre for Sight YouTube page for authentic content and do not forget to press the bell icon.